हेलो एवरीवन, तो आज के इस नए एपिसोड में हम बात करेंगे कि cactus को जल्द से जल्द कैसे ग्रो करें। तो आप देख सकते हैं मैंने दो एक्सपेरिमेंट किए हैं। एक जो गमला है उसमें मैंने ये प्लास्टिक की पॉलीथीन चढ़ाई है, एज एक मिनी ग्रीन हाउस जैसा इसे एनवायरनमेंट दिया है जिसमें humid environment ज़्यादा है। और एक जो मैंने ओपन रखा है और इसको डायरेक्ट धूप मिलती है जो ये ओपन एनवायरनमेंट में रहता है, और इसको मैं पानी नहीं डालता, बट ये खुरदुरी सी मिट्टी में पोरस स्ट्रक्चर करके इसके लिए रखता हूँ। अब देखते हैं कि दोनों का रिज़ल्ट कैसे आया है। मैंने ये दो हफ्ते पहले एक वीडियो बनाया था और उसमें मैंने ये ऐसे पॉलीथीन्स डाली थी। अब देखते हैं कि टू वीक्स का रिज़ल्ट क्या आता है। तो मैं इसकी ये पॉलीथीन हटा दे रहा हूँ और आप इसका साइज़ देख सकते हैं कंपेयर टू this. तो इसका साइज़ ज़्यादा बड़ा है कंपेयर टू this. और आ, <clears throat> मेरा कहने का मतलब ये है, अगर आप इस तरह की पॉलीथीन रखते हो तो आपका जो cactus है वो अपने नॉर्मल स्पीड से जल्दी ग्रो करता है, क्योंकि इसको एक humid environment मिलता है और वो एक ग्रोइंग सीज़न होता है जब हम रेनी सीज़न होता है। cactus भी ऐसे सीजन्स में जल्दी ग्रो करते हैं जहाँ पे वाटर और ह्यूमिडिटी उनको ज़्यादा मिले, वो ज़्यादा जल्दी उस humid environment से वाटर एब्जॉर्ब करके रखते हैं। तो आप भी ऐसे ही अपने जो cactus हैं उनमें इस तरह से पॉलीथीन या आपके पास कोई ग्रीन हाउस जैसा सिस्टम हो आप उसमें रख सकते हैं। मैंने ऐसे ही अपने पास जो कुछ कैक्टसेस हैं उन सभी को, मैक्सिमम तो सभी को जो छोटे वाले हैं उनको ढक के रखा है इस तरह से। ये सबसे सिंपल मेथड है कि आप अपने cactus को जल्द से जल्द ग्रो कर सकते हैं। ये स्पेशली अगर कहूँ तो gymnocalcium pflanzii करके एक cactus नाम है, वो है जो अभी ग्रो हो रहा है।
आप प्रेफर करें मिट्टी के गमलों में इसे लगाने से, लगाने का कंपेयर टू अगर प्लास्टिक के देखें तो क्योंकि मिट्टी के गमलों में एयरेशन अच्छी होती है, पानी अच्छे से ड्रेन होता है। प्लास्टिक के गमलों में पानी अच्छे से ड्रेन नहीं होता, तो ये एक रीज़न है आपको मिट्टी के गमले प्रेफर करने चाहिए। हालांकि इसकी जो सॉइल मैंने बनाई है उसके लिए भी एक मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा कि cactus के लिए आप सिंपल से सिंपल आसपास की जो भी मिट्टी हो, जैसी भी हो, उस मिट्टी में कैसे लगाए। जैसे बालू हो गई, आपकी नॉर्मल गार्डन सॉइल हो गई, ईंट हो गई, ये जो रेड कलर के आप देख रहे हैं, ये जो मेरे पास ईंटें हैं इनका चूरा है, और थोड़ी सी खाद जो मैं बताऊंगा इसके अगले वाले वीडियो में। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much for watching my video.